नमस्कार आप देखरें स्पेशल डिपोर्ट मैं हूँ आपके साथ आयुशी गुपता चले रूख करते हैं खबरो क्यूर इरान की राश्पती इबराहीम रैसी की मौत की ओफिशियल जाच शुरू हो गई है और इस बीच दुनिया भर में एक थ्यूरी चल रही है कि रैसी की मौत में इसराइल का हाथ है हलाकि इसराइल के एक बड़े अधिकारी ने इससे साफ इंकार किया है बावजूद इसके इरान और इसराइल के बीच करनाव को देखते हुए कई एक्सपर्ट अभी ये मान रहे है कि हो सकता है कि रैसी की मौत की वज़ए इसराइल हो इसे पर देखिए स्पेशल रिपोर तारीक उन्नीस मई समय शाम साथ बजे जगर वर्जेकान इरान इरान के राश्रपती इब्राहिम रैसी का हेलिकॉप्टर क्रैश ये वही जगह है जो इसराइल के खुफिया एजेंसी मौसाद का गड़ मानी जाती है लिहाजा सवाल उठ रहे हैं कि क्या मौसाद ने इरान के राश्रपती रैसी को मरवा डाला इसराइल इरान के भीच के तनाव को देखते हुए ये शंका बहुत सहज है और इसकी डीटेल में परताल बहुत जरूरी है लेकिन पहले इरान की सड़कों पर रैसी को अलविदा कहने उतरी भीड को देखिए उदास चेहरे और आंखों में आसु देखिए हजारों लोग रैसी को श्रद्धांजली देने उनका पार्थिव शरीर ले जाते ट्रक के पीछे पीछे जाते देखे रैसी इरान के सिर्फ राश्रपती ही नहीं थे बलकि हाल के समय में इरान को एक मजबूत देश के तौर पर दुनिया के नक्षे पर स्थापित करने वाले नेता भी थे इसलिए सवाल उठ रहे हैं कि क्या इसरेल ने रैसी को मरवा दिया इरान उन देशों में शामिल है जिसने इसरेल के अस्तित्तों को हर दम चुनौती दी है मुस्लिम देशों में इरान नमबर वन है जो इसरेल के लिए परिशानी का कारण रहा है लहाजा रैसी की मौत की सुई स्वाभाविक रूप से इसरेल की ओर मुरती है यहां हम शक के उन छे कारणों को समझने की कोशिश करते हैं जिसके तहट कहा जा रहा है कि रईसी की मौत में इस्रेल कहा थे शक की वज़ा नमबर एक इस्रेल इरान का दुश्मनी वाला रिष्टा डावा किया जा रहा है कि प्रेसिडेंट के हेलिकॉप्टर को स्पेस लेजर तकनीक के सहारे जमिन दोस कर दिया गया लेकिन इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती दूसरी ओर कारण ये भी गिनाया जा रहा है कि पिछले 7 अक्टूबर को हमास की ओर से इस्रेल पर किये गए हमले में भी इरान का हाथ होने की बात कही गई थी और इसी का इस्रेल ने बदला लिया है लेकिन यहां ये स्पष्ट करना जरूरी है कि इस्रेल के एक बड़े अधिकारी ने इसका खंडन किया है शक की वज़े नमबर दो इस्रेल विरोधियों को इरान का समर्थन आतंकी संगठन हिजबुल्ला हो या यमन के हूथी विद्रोही या फिर हमास इरान इस्रेल के खिलाफ इन सारे संगठनों को समर्थन देता रहा है ये एक बड़ी वज़े बताई जा रही है इसी लिए रईसी को इस्रेल में मरवाया होगा लेकिन ये महज कयास है हेलिकॉप्टर क्र्याश को लेकर सवाल इसलिए भी गहरा है क्योंकि हादसे वाली जगए अजर्बाइजान के करीब है और इतिफाक से अजर्बाइजान के इस्रेल के अच्छे रिष्टे है सच पूछिये तो मुस्लिम देशों में सिर्फ अजर्बाइजान है जिसके रिष्टे इस्रेल से अच्छे रहे हैं अजर्बाइजान के आर्मेनिया से दुश्मनी है और इरान आर्मेनिया का समर्थन करता रहा है शक की वज़ा नंबर चार इस्रैल का टारगेट इरा एक्सपॉर्ट का मानना है कि इस्रैल इरान में military और nuclear sites को target पर लेने की कोशिश करता रहा है। इसका कारण इरान का इसरेल के प्रतीर रवया है जो इसरेल के बारे में कहता है कि अर्वों की जमीन पर यहूदी देश होने का क्या मतलब है। लेकिन देखने वाली बात है कि रईसी की मौत की साजिश में हाथ होने का मतलब इसरेल का सीधे इरान के खिलाफ एलाने जंग करना होगा और इसरेल ऐसा नहीं चाहेगा। शक की वज़ा नमबर पांच तीन में से सिर्फ एक रईसी का हेलिकॉप्टर क्रेश। सवाल उठ रहे हैं जब मौसम खराब था तो रईसी के काफिले में शामिल तीन हेलिकॉप्टरों में से दो कैसे बच गए और सिर्फ रईसी वाला हेलिकॉप्टर क्रेश कैसे हो गया। कहा तो ये भी जा रहा है कि मौसम उडान के अनुकूल नहीं था तो रईसी को डेड़ सो किलोमीटर तक सडक मार्ग से क्यों नहीं ले जाया गया। जाहिर है इन सवालों का जबाब जाँच पूरी होने के बाद ही मिल सकेगा। अप्रेल महीने में सीरिया की राजधानी दमिश्ट में इसरेल की ओर से किये गए एक हवाई हमले में इरान के ब्रिगेडियर जनरल मोहमद रेजा समेथ एक अफसर की मौत हो गई थी। इरान का गुस्सा इसके बाद चरम पर था जिसका जवाब इरान ने इसरेल पर मिसाईले दाग कर दिया था। लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है कि इसरेल ने अब तक इसका डाइरेक्ट जवाब नहीं दिया है। इसी लिए शंका जटाई जा रही है कि अपने सबसे बड़े और कटर दुश्मन के अंत के लिए इसरेल ने खुफिया एजेंसी मोसाद का इस्तेमाल किया और रईसी का काम तमाम कर दिया। लेकिन ये सारे शक सिर्फ शक ही है। जब तक क्रैश होने की असली वज़ा का पता नहीं चल जाता। इसरेल के हांथ नहीं होने के कारण भी गिनाय जा रहे हैं। लेकिन कुछ भी ठोस नहीं कहा जा सकता। इन सब के बीच रईसी के लिए इरान में लोग ही लोग उम्रे। और चले रुकरते अगली खबर की और और इस वक्त इसरेल की एक गलती उस पर बहुत भारी पर सकती है। लेकिन नेतन्याहू ने ये ठाल लिया है कि वो बिलकुल भी नहीं जुकेंगे। यही वज़ा है कि लेबनान बॉर्डर पर इसराइल अपने सबसे बड़े दुश्मन को खत्म करने का फैसला कर लिया है और उसके रॉकेट कमांडर को भी मौत के घाच उतार दिया है। इसे पर देखे स्पेशल रिपोर्ट। 19 मैं को इरान के राश्चेपती इबराहिम रईसी का हीलिकॉक्ट्र क्रेश होता है। अगले ही दिन इसरेल दावा करता है कि उसने हिज़ा के रॉकेट कमांडर को ओम отвा डाला है। इस्रेल की सेना ने दावा किया है कि हिजबुल्ला के रॉकेट कमांडर कासिम सकलावी को गून स्ट्राइक में मार दिया गया है हिजबुल्ला के रॉकेट कमांडर कासिम सकलावी ने बॉर्डर पर इस्रेल के खिलाफ कई मिसाइल अटैक करवाएं हिजबुल्ला के इस कमांडर ने कैसी इस्रेल की नाक में दम किया हुआ था आप ऐसे एंटी टैंक मिसाइल वाले हम्लों को देखकर समझ सकते हैं ना सिर्फ ऐसे हमलों से हिजबुल्ला ने इस्रेल की बफ्तरबंद गाड़ियों को उड़ा है बलकि बॉर्डर पर तैनाद किये गए कई कम्मिनिकेशन सिस्टम भी धमाकों से उड़ा डाले इस्रेल में लगातार एरस्ट्राइक और ड्रोन हमलों से जवाब दिया है इस्रेल का दावा है कि 7 अक्तूबर के बाद से हिजबुल्ला के साथ जो लड़ाई शुरू हुई है इसमें हिजबुल्ला के 300 से ज़ादा लड़ाके इस्रेल के अटैक मे मारे जा चूके हैं इनमें 30 बड़े कमांडर शामिल है रॉकेट कमांडर कासिम सकलावी का नाम भी इस फेरिस्ट में शामिल है वहीं इस्रेल के 20 सैनिक हेजबॉला के हमले में जान गमा चुके हैं ये बात खुद इस्रेल भी मानता है अब सवाल है कि हेजबॉला को कंट्रोल करने वाला इरान जब अपने राश्रपती और विदेश मंत्री की मौत का गम बना रहा है तब इस्रेल का अगला बड़ा हमला कहा हो सकता है क्या अगला नंबर हिजबॉला के चीफ हसन नस्रला का है क्या इस्रेल के टार्गेट पर इसमाईल हानिया भी आ चुका है क्या इस्रेल ने अब एक के बाद एक अपने दुश्मनों को मारना शुरू कर दिया है करीब आठ महीने से पूरा पश्य मेशिया एक बड़े युद्ध की चौकट पर बैठा हुआ है अगर गाजा पट्टी इस्रेल की बंबारी में खंधर बनता जा रहा है तो उत्तर में इस्रेल और लेबनान के वॉर्डर पर मौतों का खेल चल रहा है अब सबका फूकस है गोल्ला के कमाण्डर हसन नस्रला पर है हसन नस्रला का हेटकवाटर लेबनान की राजधानी बेरूत में है बेरूत में दाहिया नाम का इलाका है जो हजबुला का सबसे मजबूत गड़ माना जाता है बताया जाता है कि यहीं पर करीब 1.500 फीट गहरा बंकर है और यहीं 2006 से हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला का घर है हसन नसरल्ला को 2016 के बाद से खुले आस्मान के नीचे नहीं देखा गया है यानि पिछले 8 साल से नसरल्ला बंकर में ही है बंकर की सही गहराई और लोकेशन के बारे में सही जानकारी इसरेल को भी नहीं मालूख आखिरी बार 2016 में हसन नसरला को पबलिक के बीच देखा गया था हसन नसरला का पबलिक के बीच आना अचानक होता है इसके बारे में उसके सुरक्षा कर्मियों को भी आखिरी पलो में बताया जाता है हसन नस्रल्ला के साथ बंकर में 19 सुरक्षा कर्मी हमेशा मौजूद रहते है हसन नस्रल्ला के बंकर का दर्वासा कहां खुलता है किन गलियों से बंकर तक रास्ता है इसके बारे में हिजबुल्ला के चुनिंदा लोगों को ही जानकारी है और वो हिजबुल्ला के सबसे खास लोग माने जाते हैं उपर इसरेल के ढोंग और विमान जरूर मन रहते हैं लेकिन जमीन के नीचे बैठे नसरल्ला के बारे में उनको भनक तक नहीं लगती यही तो हिजबुल्ला वो संगठन है जिसे एरान से पूरी मदद मिलती है और एरान हिजबुल्ला को इसरेल के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तेमाल भी करता आया है लेकिन इसरेल ने अगर हिजबुल्ला का हाल हमास जैसा करने का फैसला किया तो लेबनान में 2006 वाले युद्ध की तबाही तोहराई जा सकती है 2006 में हेजबुल्ला और इस्रेयल के बीट 34 दिन तक युद्ध चला था तब इस्रेयल के 121 सैनिकों को मिला कर 160 लोग बारे गए थे जबकि हेजबुल्ला के 500 लड़ाकों समेत लेबनान के 1200 लोगों की मौत हुई थी ये युद्ध संयुक्त राश्र के दखल के बाद सीज फायर के साथ खटन हुआ और इस्रेयल को लेबनान से पीछे हटना पड़ा था हेजबुल्ला 2006 में हुए युद्ध को अपनी जीत बताता रहा है लेकिन उसे बड़ा नुकसान भी उठाना पड़ा था इसलिए अगर इस बार भी हेजबुल्ला को नुकसान उठाना पड़ा तो समझ लीजे इरान को भी बहुत बड़ा जटका लगेगा वैसे नितन्याहू भी यही चाते हैं लेकिन उनकी ये ख्वाहिश अब पश्चिम एशिया को बारूत के धेर पर बैठा चुकी है रैसी की जान जा चुकी है इरान अब भी इसरेल को शक्त की निगासे देख रहा है वहीं घाजा में जिस तरह की बंबारी हो रही है उसने पूरी दुनिया को जैसे ही सक्ते में डाल दिया है हजारों पच्चों की मौत को लेकर इसरेल इस स्वक्त कटभरे में है और नितन्याहू अपनी जनता के बीच भी बुरी तरह से घिर चुके है